तो गाइस यह देखिए, लाइफ रूप में आपको बता रहा हूँ, 6.5 डॉलर का इसके अंदर CPM रेट आपको देखने को मिल रहा है गाइस जी हाँ गाइस, अभी तक किसी भी लिंक सोटने न आपको 6.5 डॉलर का CPM रेट नहीं दिया होगा अगर दिया भी होगा, तो वो फेक होगी या फिर एक दो महीने चलके बंद हो गई होगी लेकिन यह जो वेबसाइट है, यह जो लिंक सोटने रहे काफी, ट्रस्टर लिंक सोटने रहे गाइस इसके अंदर आप आग बंद करके भी रेजिस्टर कर सकते होगाइस 6.5 डॉलर का CPM रेट देखनों को मिल रहा है और इसके अंदर जो पेमेंट है, वो आपको 2-4 दिन के अंदर आपके अकाउंट में भेज दिया जाता है मिनिमम 5 डॉलर की आर्णिंग होते ही, आप इसके अंदर विड्रॉल लगा सकते हो तो चलो इन सब के बारे में आगे वीडियो के अंदर बात करेंगे सबसे पहले जान लेते हैं इस वेबसाइट का नाम, इस लिंक सोटनर का नाम तो गईस इस लिंक सोटनर का नाम है pvlink.in लिंक सोटनर जी हां गाईस, इसके अंदर रजिस्टर कैसे करना है, सबसे पहले इस प्रोसेस को समझ लेते हैं तो रजिस्टर करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है रहिस्टर लिंक, उस लिंक पर आपको क्लिक करना होगा देखो दोस्तो, डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर आप जैसी क्लिक करेंगे, उसके बाद आप Google Chrome browser में redirect हो जाओगे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से page open हो जाएगा, अब आपको simple से sign up all button पर क्लिक करेंगे जैसे sign up all button पर क्लिक करेंगे, तो इस तरीका page सो हो जाएगा, यहाँ पर आपको subscribe अपना username डालना होगा then email id, उसके बाद मैं आपको अपना password डालना होगा, और यहाँ पर re-enter password डालने के बाद में I am not robot पर क्लिक करना होगा, और then I agree पर क्लिक करके, simple से register वाले बटन पर क्लिक कर देना होगा यहाँ पर मैं यह सारी detail डाल देता हूँ, उसके बाद में register पर क्लिक करूँगा तो मैंने यहाँ पर मेरी सारी detail फिल कर दिये then यहाँ पर I am not Robert पर क्लिक करूँगा फिर से मैं I agree पर क्लिक करूँगा then यहाँ पर register वाले बटन पर क्लिक कर देंगे जैसे ही register वाले बटन पर क्लिक करेंगे इस website के अंदर हमारा account बन जाएगा या फिर अपना username डाला था वो डाल सकते हो then password डालके I remember पर क्लिक करके I am not robot पर क्लिक करने के बाद मैं login पर आपको क्लिक कर देना होगा अपना account इसके अंदर login हो जाएगा तो मैं यहाँ पर जल्दी से अपना जो account है वो login कर लेता हूँ यहाँ पर मैं login पर क्लिक कर दूँगा जैसी मैंने login पर क्लिक किया तो यहाँ पर आप देखेंगे मेरा जो account है इसके अंदर बन चुका है और मेरा account open हो चुका है अब यहाँ पर मैं profile पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मुझे sign up bonus मिल चुका है जितने भी views आते यहाँ पर 100 हो जाएंगे और आपके earning यहाँ पर 100 हो जाएगी यहाँ पर average CPM 100 हो जाएगा और यहाँ पर referral earning आपके 100 हो जाएगी अगर आप किसी के साथ अपनी link को share करके किसी को join करवाते हो इस website के अंदर तो यहाँ पर आपको referral bonus भी मिलेगा कितना मिलेगा आगे वीडियो के अंदर हम जानेंगे बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो इस website का जो homepage कुछ इस तरह के से दिखाई देगा अब यहाँ पर 3.00 पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर मैं payment वाले section के अंदर जाऊंगा और payments चेक कर लेंगे यहाँ पर available balance सो हो जाएगा pending withdrawal यहाँ पर सो हो जाएगा और total withdrawal यहाँ पर सो हो जाएगा withdrawal करने के लिए आप simple से withdrawal वाले option पर क्लिक करेंगे तो आपका जो withdrawal है वो लग जाएगा लेकिन अभी हमारे पास balance नहीं है इस वज़े से withdrawal नहीं लगेगा तो कितना withdrawal इसके अंदर आप ले सकते हो यह भी मैं आपको बता देता हूँ तो 3.00 पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर मैं setting वाला option पर क्लिक करूंगा देन profile पर मैं जाऊंगा अब नीचे की तरब स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे कि आप payment किस किस के थूर ले सकते है इसके इसके इंदर तो यहाँ पर आप PayPal के अंदर ले सकते हो वो भी minimum 30 डॉलर होंगे तब आप PayPal के थूर आप अपना payment विड्रॉल कर सकते हो Web Money के जरी आप ले सकते हो Bank Transfer के जरी बैंक ट्रांसपर में आपका minimum payment पांस डॉलर का होना चाहिए तब आप बैंक ट्रांसपर कर पाएंगे UPI के जरी इसके इसके इंदर आप payment विड्रॉक कर सकते हो Patreon के जरी इसके इंदर आप payment विड्रॉक कर सकते हो minimum आपका जो withdrawal amount $5 का होना चाहिए आप जैसी $5 के earning इस website के अंदर कर लेंगे तो आप अपना $5 अपने account में ले सकते हैं और account detail यहाँ पर आपको fill करना होगा आप किसके थुरू payment लेना चाहते हो तो यहाँ पर सबसे पहले उपर एक options होगा withdrawal method इस पर आप click करने के बाद में यहाँ पर आप अपना withdrawal method select करेंगे यहाँ पर मैं phone पर select कर देता हूँ देन यहाँ पर phone पर number डाल दूँगा उसके बाद मैं simple से sumbit वाल option पर click कर देंगे जैसी sumbit वाल option पर click करेंगे हमारी जो account detail हो save हो जाएगी जब भी in future हम withdrawal लगाएंगे वो हमारे phone पर के जरी हमारे account में आ जाएगा गई तो इस तरह से आपको अपना payment detail डालना होगा बाकि आप अपना address वगरा भी यहाँ पर feel कर सकते हो और sumbit कर दीजेगा देन यहाँ पर मैं फिर से dashboard के अंदर आऊँगा अब इसके अंदर link कैसे sort करनी है वो हम यहाँ पर check कर लेते हैं कि कैसे इसका link sort किया जाता है और कैसे link open होती है ओके तो अब बात करते हैं इस website के अंदर किसी भी link को sort कैसे किया जाता है तो link को sort करने के लिए आप जिस किसी भी content को लिंक को sort करना चाते हैं, उस content के link को copy करेंगे, मैंने यहाँ पर already YouTube के किसी एक वीडियो के link को copy कर रहा है, उस link को यहाँ पर paste करेंगे, paste करने के बाद में हम simple से shorten वाले बटन पर click करेंगे, जैसे shorten वाले बटन पर click करेंगे, then यह website क्या करेगा, अपना एक link दे देगा, जो हम revenue generate होगा, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे, एक views आया है, तो यहाँ पर इसका revenue बना है, 0.065 डोलर, तो यहाँ पर जो इसका CPM rate है, वो 6.5 डोलर, मतलब 6.5 डोलर यह, 1000 views पर 6.5 डोलर दे रहा हैं, तो कोई-कोई website होती है, जो 5 डोलर या फिर 4 डोलर तक ही दे सकती है, ल हाँ guys, एक page के अंदर आपका जो main content है, वो open हो जाता है, तो यह जो website हो काफी शांदर है guys, बाकी market में आपको बहुत सारी website मिल जाएगी, link sorter मिल जाएगी, उन पर आपको 3-4 pages follow करने के बाद में, आपका जो main content है, open होता है, ओके, बाकी demo link में ने video description में दे रहा है, उस demo link प through आपका जो payment है, 2-4 दिन के अंदर आपके bank account में आ जाएगा, जिस किसी के भी through आपने withdraw लगाया था, तो 2-4 दिन के अंदर आपका पैसा आपके account में चला जाएगा guys, और एक last बात है, मैं आपको बता देता हूँ, जो referral earning है, जो आप refer करेंगे, आपका दोस्त आपके link के through join करेंगा, या फिर किसी को भी आप join करवाते हो, तो आपको जो referral earning होगी, वो कितनी होगी, तो इस पर भी हम बात कर लेते हैं, तो यहां पर मैं 3 dot पे click करूँगा, और यहां पर referrals मैं click कर दूँगा, click करने के बाद में यहां पर आप देखेंगे 20% of their earnings for life, मतलब lifetime तक आपको 20 परसंट revenue इसके अंदर generate होगा, अगर आप अपनी link के तुरू किसी को भी इसके अंदर join करवाते हो, तो वो बंदा lifetime तक जितनी भी earning करेगा, उसका 20% आपको revenue generate होता रहेगा,